गुरुजी प्रणाम। अष्टांग योग के बारे में थोड़ा सा डीप बताइए स्टार्टिंग से।
अष्टांग योग में आठ स्टेप है, ठीक है ना? ये आठ स्टेप लाइफ की एक जर्नी में ये आते हैं। जो लाइफ की जर्नी है, ये हर एक स्टेप में, जर्नी में ये आठों स्टेप का होना अनिवार्य होता है। ये आठों स्टेप स्टेट ऑफ माइंड है। इसको सेपरेटली नहीं कर सकते कि यम को सिद्ध कर लेंगे कंप्लीटली, तो यम को सिद्ध करने के बाद नियम को सिद्ध करेंगे ना, ऐसे नहीं होता। ये एक्चुअली आठों स्टेप साथ ही साथ चल रहे होते हैं, लेकिन समझने के लिए थोड़ा सा हम डीपर वे में समझेंगे तो अच्छी तरह से समझ पाएंगे। अब यम का अर्थ समझें। जनरल वे में अगर हम पब्लिक को समझाएं इसे, नॉर्मल लोगों को, तो यम का अर्थ मृत्यु होता है। जैसे यमराज कहते नहीं, तो यम का अर्थ मृत्यु, और अगर राज का तो यमराजा, यम का राजा, है ना। तो यम शब्द को महर्षि पातंजल ने क्यों यूज़ किया सबसे पहले? अगर देखो तो मृत्यु पर विजय प्राप्त करने के लिए, मृत्यु को नियंत्रित करने के लिए ही हम सब कुछ कर रहे होते हैं, है ना। अगर थेरेपेटिक एंगल से देखो तो हम रोगी हैं, रोग को ख़त्म करने के लिए कर रहे होते हैं कुछ, चाहे वो चिकित्सा हो चाहे जो कुछ भी हो। अगर हम असंतुष्ट हैं तो संतुष्ट होने के लिए कर रहे होते हैं। तो कहीं न कहीं देखो तो यम का, मृत्यु का इफेक्ट हमेशा मौजूद होता है। पैदा होते ही यम का इफेक्ट शुरू हो जाता है, है ना। अब देखो यम का इफेक्ट शुरू कहाँ से होता है? आपकी पांच सेंसेस हैं और पांच सेंसेस ज्ञान वाली हैं और पांच सेंसेस आपकी कर्मेंद्रियां हैं, तो ये दस हो गए और एक आपका मन हो गया, तो ये टोटल ग्यारह हो गया। अब इन्हीं ग्यारह सेंसों में नॉर्मली हम दस सेंस को कंट्रोल की बात करते हैं, यही यम से संबंधित है। तो ऋषि ने कहा कि इन दस इंद्रियों को आपको इनिशियली ट्रेन करना है। ऐसा ट्रेन करो कि ये बहुत जल्दी मृत अवस्था में मृत्यु की ओर ना जाए, और मृत्यु के बारे में इन्हीं से जानकारी हासिल कर लो। और ऐसा भी नहीं है कि मृत्यु पर विजय प्राप्त हो जाएगी। मृत्यु पर विजय प्राप्त होने का अर्थ यहाँ पर ये नहीं कि आप कभी मरोगे नहीं, मतलब ये शरीर कभी मरेगी नहीं। मृत्यु पर विजय प्राप्त करने का अर्थ ये है, मूल आध्यात्मिक रूप से है कि आप स्वयं को जान लोगे, तो आपको ये जानकारी हो जाएगी कि मैं नहीं मर रहा हूँ, ये देह मर रही। एक्चुअली मृत्यु पर विजय प्राप्त करने का मतलब मूल अर्थ ये है।
तो उन्होंने इंद्रियों को, पांच ज्ञानेंद्रियों को और पांच कर्म इंद्रियों को कैसे हैंडल किया जाए, लेकिन मूलतः यम में पांच ज्ञानेंद्रियों को हैंडल करने की बात की। अब वो पांच क्या-क्या हैं? जैसे अहिंसा हो गया, ब्रह्मचर्य हो गया, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह। तो सत्य में हो गया कि आप सत्य बोलें, कि आपका जो मन है आपके बोलने वाली इंद्रिय पर ध्यान दो, आपका मन इतना ट्रेन हो कि बोलने वाली इंद्रिय पर नियंत्रण हो जाए, राइट। अब एक छोटा बच्चा है, उसको नहीं पता कि कब कहाँ कितना बोलना है, और छोटे बच्चे को नहीं मालूम होता ना, वो कुछ भी बोल जाता है। अब माता पिता ऑकवर्ड फील करने लगते हैं कि किसी रिश्तेदार के सामने कुछ बोल गया, वो माता पिता की बुराई शुरू कर दिया उसने। तो कहने का मतलब ये है कि सत्य बोलने का मतलब ये नहीं है, सत्य में बोलना भी है, सत्य देखना भी है, लेकिन यहाँ पे सत्य बोलना सिर्फ सीमित रखा गया क्योंकि ये बिगनिंग का है। तो वहाँ पर मन को और इस बोलने वाली इंद्रिय को इतना ट्रेन करना है कि जितना लिमिट में जितना आवश्यक हो उतना कर लो, ठीक है। अब अहिंसा, अहिंसा का उल्टा अगर देखो तो हिंसा हुआ। तो आपकी पांचों इंद्रियों और पांचों कर्म इंद्रियों से आपकी हिंसा अधिक ना हो। हिंसा का अर्थ डिफरेंट डिफरेंट है। हम लोग कहते हैं किसी जीव को मत मारो दृश्य रूप में, लेकिन अब अगर देखो तो आप ऐसे भी हाथ कर दो तो बहुत सारे जीव मर चुके हैं। जो आप बोल रहे हैं उससे भी बहुत सारी चीज़ें मर रही हैं, पर वो विजुअल नहीं, वो आप डायरेक्टली अनुभव नहीं कर पा रहे हो, वो आप इंटेंसली नहीं कर रहे हो। जैसे जैनिज़्म में ढक लेते हैं तो वो एक डिफरेंट लेवल है, वो एक्सट्रीम है, बट वहाँ कोई बुराई वाली बात नहीं है, पर वो एक एक्सट्रीम पे बात करते हैं। पर यहाँ पर अहिंसा का अर्थ स्थूल रूप में है कि आप विजुअल में कोई ऐसी हिंसा ना करें जिससे आपको कोई दिक्कत हो। तो आप अहिंसा का फॉलो करें कि आप अपने हाथों पर आपका इतना कंट्रोल हो कि आप किसी को मार पिटाई न कर दें। तो इसका मतलब आपको क्रोध पे भी तो कंट्रोल होगा, हाथ पैर पे आपका कंट्रोल, हाथ पे नियंत्रण, पैर पे नियंत्रण, दृश्य पर नियंत्रण, बोलने में जो आप बकबका गालियां देते हैं वो नियंत्रण हो जाए, उससे भी तो हिंसा ही करते हैं। तो बाय the way पांचों ज्ञानेंद्रियों और पांचों कर्मेंद्रियों से आप ये ट्रेनिंग सीख लेते हैं या ट्रेनिंग करवा देते हैं कि किसी को फिजिकली, मेंटली और स्पिरिचुअली हर्ट नहीं कर रहे। तो सबसे पहले फिजिकली हर्ट की बात यहाँ पर हो रही, क्योंकि शुरुआत में स्पिरिचुअल पे बहुत ज़्यादा ये लोग नहीं जाते यम में, बाद में धीरे धीरे आप उसी को फाइन ट्यून करते जाते हो। अब अपरिग्रह की बात हो गई कि उतना ही परिग्रह करो जितना आवश्यक हो। ध्यान दो, लंबी दूरी की यात्रा करनी है तो आप बहुत बोझा उठा के तो कर नहीं सकते। आप इतनी दूर से आए हैं और 200 किलो को पूरा बोझा उठा के लाते तो कितनी मुसीबत का सामना करना। तो आप यहाँ पर मिनिमम वेट पर आए और अपना काम चल रहा है। तो जितना आप हल्के होएंगे, जितना आप कम से कम मात्रा में लेकर के चलेंगे, उतना ही आप लंबी जर्नी कर सकते हैं, है ना। तो आप यहाँ पर इमोशंस को भी वैसे ही करेंगे, नहीं तो ये फट जाएगा। तो यहाँ पे अभी इमोशंस की बात नहीं कर रहे हैं यम वाले, यहाँ पर कह रहे हैं कि फिजिकल फॉर्म में, बाहर के फॉर्म में इतना ज़्यादा इकट्ठा चीज़ों को मत करो कि जिससे उससे मोह हो और वही आप न छोड़ पाएँ, उससे ना आपकी विरक्ति हो पाए, पता चलो वही आपकी साधना में बर्डन बन गया, है ना, वही प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी ना जी। तो आप और चीज़ें क्या करेंगे, आप फिजिकल ऑब्जेक्ट के अराउंड ही आपका जीवन व्यतीत हो जाएगा और उसके अलावा आप जा ही नहीं सकते कहीं, क्योंकि उसमें आप हो गए, उसी के अराउंड आप घूम रहे हैं। अब अपरिग्रह हो गया, एक अस्तेय है चोरी ना करना। ऑब्वियसली जब आप अपने सेंसेस को ट्रेन करते हो तो उसमें अनावश्यक कोई वस्तु को चुराने की क्रियाएं नहीं करते, ये एक नॉर्मल है। तो ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का अर्थ यहाँ पर है कि फिजिकल, बहुत ज़्यादा अपने बॉडी के अंदर जो धातु का निर्माण हो रहा है उसको अनावश्यक तौर से या अनावश्यक रूप में इतना मत ख़त्म कर दो कि आपके बॉडी की सेल्फ एनर्जी ही ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो ये पांचों एलिमेंट जो पांचों तत्व यम में बताए गए वो ऐसे बताए गए जिससे आपकी बॉडी की प्रिपरेशन, ब्रेन आपका स्ट्रांग हो, सेंसेस का स्पैन का लेवल बढ़े। भाई आप अगर सत्य बोल रहे हैं तो सेंसेस का स्पैन तो बढ़ेगा ना। एक हमारे यहाँ जो रहते हैं उनसे अगर आप पूछें कि आप कहाँ से आ रहे हैं तो वो इमीडिएट बोलेंगे और झूठ बोलेंगे कि हम यहाँ से आ रहे हैं, दूसरी जगह से आ रहे हैं। क्या खाना खाया, वो जो खाए रहेंगे वो नहीं बताएंगे। मतलब वो ऑल द टाइम वो ये जो ट्रेनिंग है इसकी, वो बचपन से कर ही नहीं पाए। वो 58 ईयर ओल्ड हैं, वो ट्रेनिंग नहीं कर पाए। उनको ये पता भी नहीं कि वो झूठ बोल रहे हैं। ध्यान दो, अनइंटेंशनली वे ये बोल रहे होते हैं। तो हम कहते हैं कि तुम्हारे मुंह पे सरस्वती नहीं है, कम से कम सरस्वती जी कभी हर एक आदमी के मुंह पे कभी न कभी बैठती हैं, तुम्हारे जीभ पर, जीवा पर कभी बैठती ही नहीं, तुम्हारी जीवा पर भोजन बैठता है। तो जीवा पर अगर भोजन का डोमिनेंस ज़्यादा करा दोगे, ऑल द टाइम भोजन को ही याद करवाओगे, तो जीवा पर सरस्वती नहीं बैठ पाएंगे, क्योंकि सरस्वती का काम दूसरा है और भोजन धन का काम दूसरा है। तो वो ट्रेन ही नहीं कर पाए बेचारे, वो ट्रेन ही नहीं कर पाए। बेसिकली कहने का मतलब है कि इसीलिए बचपन से ही ये यम के जो पांचों हिस्से हैं, यम के जो पांचों हिस्से हैं, उसमें एक बच्चे को ये ट्रेन कराया जाता है कि ये ट्रेन करो और क्यों ट्रेन करो, ये पांचों एस्पेक्ट क्यों करना चाहिए ये भी बताया जाता है। सिर्फ ये नहीं कि सत्य ऐसे ही बोल दो। इससे आपकी एनालिसिस करने की कैपेसिटी बढ़ती है और सेंसेस की स्पैन बढ़ती है, सेंसेस को एक जगह पर होल्ड करने की कैपेसिटी बढ़ती है और सेंसेस बिल्कुल क्लियर है। यदि आपने पूछा कि गुरुजी कहाँ से आ रहे हैं, तो गुरुजी को बहुत कैलकुलेशन नहीं करना पड़ रहा है। अरे भाई जहाँ से आ रहे हैं वहीं बता दो, बता दो, क्या दिक्कत है, इतनी लंबी चौड़ी क्या मारने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा कैलकुलेट कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि ब्रेन पर अननेसेसरी बर्डन दे रहे हैं। कैलकुलेशन में आपका टाइम बीत रहा है ना, और एक ऐसी कैलकुलेशन जो पर्पजलेस कैलकुलेशन है, है ना, पर्पजलेस कैलकुलेशन है, तो इसका मतलब कि ब्रेन को अब्यूज़ कर रहे हो, अपनी सेंसेस को अब्यूज़ कर रहे हो आप। तो इसीलिए यम को ये बताया गया कि यदि आप यम को फॉलो नहीं करोगे तो आप आगे के स्टेप को फॉलो नहीं कर सकते। इसीलिए अष्टांग योग में यम फर्स्ट प्रायोरिटी है, पर हठ योग में यम का उतना महत्व नहीं दिया गया। हठ योग में कहा गया कि आप यम और नियम अभी छोड़ें, सीधा आसन पर आ जाओ। क्यों? क्योंकि हठ योग का टारगेट बहुत डायरेक्टली स्पिरिचुअल ट्रेनिंग नहीं है, समझ गए? हठ योग का जो टारगेट है वो स्पिरिचुअल ट्रेनिंग डायरेक्टली नहीं है, उसका स्पिरिचुअल ट्रेनिंग है पर इनडायरेक्टली। अपने यहाँ तो बच्चे पैदा करना भी स्पिरिचुअल ट्रेनिंग में माना जाता है, तो हर चीज़ स्पिरिचुअल ट्रेनिंग में माना जाता है, पर वो इनडायरेक्टली है। यहाँ हठ योग में कहा गया कि आप आसन सबसे पहले इसलिए शुरुआत करो क्योंकि आपको इमीडिएटली अपने शरीर को लाभ देना है, राइट। लेकिन अष्टांग योग में यम को इसलिए कहा गया कि आप पहले अपने नॉर्थ पोल को ठीक कर लो जी, जहाँ से सोच जनरेट हो रही है और जो जो सेंसेस डायरेक्टली अफेक्टेड हो रही हैं उसे पहले कंट्रोल करो। सोचते हो और बोलने लगते हो, सोचते हो इमीडिएटली आपकी आंतों पर इफेक्ट नहीं आता, समझ गए? सोचने पर इमीडिएटली आपकी आंखों पर, आपके जीभ पर, जबड़े पर, यहाँ पर और आपके नासिका पर, ब्रीदिंग पर, इस पे डायरेक्टली इफेक्ट आता है क्योंकि ब्रेन से के नज़दीक हैं सब, ये सब नॉर्थ पोल रीजन के, राइट। तो इसीलिए अष्टांग योग में कहा गया है कि ये ज्ञान के द्वार भी हैं, ध्यान दो, क्योंकि ये नॉर्थ पोल पर है, ये ज्ञान के द्वार भी हैं, लेकिन अगर इसको ट्रेनिंग नहीं दोगे तो ये मृत्यु का द्वार भी बन जाएगा। इसीलिए यम कहा दिया गया है इसे, यही आपको मृत्यु की ओर भी ले जाएंगे फिर। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि बेटा जहाँ से प्रॉब्लम पैदा हो रही है पहले उन द्वारों को ठीक करो। तो यम को उन्होंने सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य वगैरह सब समझाने की कोशिश की। इससे शरीर पर, इससे मन पर, इससे आपकी आध्यात्मिक प्रगति पर क्या-क्या नेगेटिव और क्या-क्या सकारात्मक, क्या-क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं उसके बारे में बता दें। तो ये हो गया यम, है ना। अब यम का जो फिजिकल हेल्थ में अगर आपकी ये पांचों इंद्रियां अव्यवस्थित हैं तो फिजिकल हेल्थ आपको लाइफ में कभी नहीं मिल सकती, कभी भी नहीं मिल सकती। अगर आपके जीभ को, आपके सिस्टम को ये पता ही नहीं कि यहाँ पर पानी जाना चाहिए, पानी की भूख है इसे, या भोजन की भूख है, या इसे सीमित मात्रा में बोलने की ज़रूरत है। 99% लोग जब कोई चीज़ बोलना चाहते हैं और बोल नहीं पाते तो वो उस जगह पे भोजन को डालने लगते हैं। नोट करो, अगर निन्यानवे फीसदी लोग, अगर आप उनको कोई प्रेशर दें, एंजाइटी दे दें आप उनको, और वो बोलने मत दो उनको, उनको बोलने मत दो, और फिर देखो उनके दिन की, तो वो खाना ज़्यादा खाएंगे, इंटेक ज़्यादा करेंगे। क्यों? क्योंकि वो जो थॉट है उसको सप्रेस कर दिया और जबड़े पर, जीभ पर प्रेशर आया, वो बोल रहा है मन मन में, ऐसा नहीं कि बोल नहीं रहा है, वो बोल रहा है, वो आपको गालियां दे रहा है, वो मन में भयंकर गालियां दे रहा है, जीभ की मूवमेंट भी चल रही है, जबड़ा भी चल रहा है। अब वो जीभ और जबड़े में जो स्ट्रेस आया बोल बोल के दिन भर, उसको काउंटर कहाँ करेगा? तो काउंटर उसको खाने से करेगा। ये one of the best scientific खोज है, ये प्रैक्टिकल खोज है। इसीलिए ऐसे लोग बहुत ज़्यादा भोजन करते हैं जो एंजाइटी में होते हैं और अपने विचारों को, अपने इमोशन को सप्रेस किए रहते हैं, है ना। तो स्पिरिचुअलिटी में गुरु क्या कहता है सबसे पहले कि उसी को बहुत अच्छा मानता है, उसी बच्चे को मानता है जो बहुत प्रश्न कर रहा होता है, कि वो अपने प्रश्नों को निकाल रहा है। इसका मतलब कि उसमें वो स्ट्रेस जो दबा है उसका सल्यूशन निकालने की वो कोशिश में जुटा है। और जो अभी निकाल ही नहीं रहा है कि वो सुन रहा है, कि उसका मतलब उसमें दो हो सकता है, गुरु एनालिसिस कर लेगा, या तो वो कुछ समझ नहीं पा रहा है, उसके कान में ही जा नहीं रहा है, वो बिल्कुल बैल है, है ना, अभी उस स्टेट ऑफ माइंड में ही नहीं हो, और या वो बोलने की हिम्मत नहीं कर पा रहा, अभी उसमें वो करेज नहीं आया, है ना। कुछ लोग सोचते हैं कि अगर बोलेंगे तो कहीं बेइज्जती न हो जाए, उनको लगता है कि शायद मैं ही गलत सोचता हूँ और कोई दुनिया में गलत नहीं सोचता। ऐसा होता है ना बचपन में बच्चों को। लेकिन मैं तो अपने स्टूडेंट से भी, जो एंक्सियस स्टूडेंट होते हैं उनको इतना फ्री करने की कोशिश करता हूँ कि वो मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं ये भी मैं निकलवाने का प्रयास करता हूँ कि मिलने के पहले, डिस्कशंस के पहले वो उनको कितनी एंजाइटी हुई मुझसे बात करने के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स को मुझसे जब बात करने या मीटिंग के पहले उनको भयंकर एंजाइटी होती है कि क्या-क्या बात करेंगे, कुछ गड़बड़ ना हो जाए, डांट न दें, या कोई क्वेश्चन ऐसे आंसर ना गड़बड़ कर दें हम। वो दिन दो दिन इसी पे कैलकुलेशन में जुटे हुए होते हैं। तो आप सोचो कि मिलना दो दिन के बाद है और दो दिन के पहले वो कैलकुलेशन में जुटे हुए होते हैं अननेसेसरी, तो उसी एंजाइटी में रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो टेंडेंसी भी डेवलप कर लिया है उन्होंने अननेसेसरी, बाय the way. तो यम के माध्यम से हम अपनी सेंसेस को इतना ट्रेन कर देते हैं, इतना अच्छी तरह से ट्रेन कर देते हैं कि उसमें जो स्ट्रेस हम बार-बार दे रहे हैं उसको रिड्यूस करने में कामयाबी हासिल कर लेते हैं। यही बेसिकली यम का पर्पस है, है ना। और हम धीरे-धीरे, मैं तो हमेशा कहता हूँ, जो आप तनाव दे रहे हैं, तनाव दे रहे हैं मृत्यु की ओर जाने के लिए। तनाव देने का मतलब है कि उसे उस जगह को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। आप अगर किसी चीज़ को मार रहे हैं तो मारने का मतलब ही है कि उसे बर्बाद कर रहे हैं ना, चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर रहे हो ना आप, है ना। आप अगर इसी चीज़ को मैं कहूँ कि इसे मारो मत और इसे यहाँ पे लाओ, यहाँ पे टच कराओ, फीलिंग सेंसेशन दो और वापस ले आओ, तो यहाँ पे आप डिस्ट्रॉय करने के लिए नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे आप इसको फील करने के लिए, फील करने के लिए इसे टच करा रहे हैं।
न कि इसे हर्ट करने के लिए। पर्पस, परसेप्शन बदल गए। परसेप्शन यहाँ डिस्ट्रॉय करना नहीं है, परसेप्शन यहाँ पर्पस आपका यह है कि इसके सेंसेशन को फील करना है, इसको फील करना नहीं, अपने को फील करना है कि मुझे कितनी फीलिंग आती है यदि मैं इसको टच करता हूँ। पर्पस बदल गया, यही स्पिरिचुअलिटी है, इसी को स्पिरिचुअलिटी कहते हैं, इसी स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट कहते हैं। तो जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं अपने बच्चों को यदि प्यार करता हूँ तो प्रारंभ में लगता है कि हम बच्चों की खुशी के लिए कर रहे हैं, यही लगता है कि बच्चे इससे खुश हो जाएंगे, बहुत इमोशनल रहेंगे, बहुत प्यारे होंगे। ये बहुत स्पिरिचुअलिटी नहीं है। लेकिन जब ये हमें लगता है कि यार हम बच्चों को प्यार कर रहे हैं, बच्चों को चिपका रहे हैं, हम अपनी खुशी के लिए, न कि बच्चे की खुशी के लिए, जिस दिन ये रियलाइजेशन हो जाती है तो इसका मतलब आप स्पिरिचुअल हो गए, राइट। हमने बच्चों को पैदा किया अपने लिए, न कि बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे ने नहीं कहा था कि हमको पैदा करो। बच्चा पहले कहने नहीं आया कि हमको पैदा करो आप। हमने बच्चा पैदा किया अपने लिए, बच्चे की सेवा कर रहे हैं अपने लिए, बच्चे को ग्रो करा रहे हैं अपने लिए, बच्चे के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। ये स्पिरिचुअल ग्रोथ है। लेकिन यहीं पर अगर आप हर चीज़ बच्चे पे डाल दें कि मैं तुम्हारी ग्रोथ करा रहा हूँ तुम्हारे लिए, मैं तुम्हारी हर चीज़ तुम्हारे लिए कर रहा हूँ, ये सोशल सर्विस हो सकती है, ये सोशल सर्विस हो सकती है, लेकिन ये स्पिरिचुअल सर्विस नहीं। इसीलिए स्पिरिचुअलिटी में हर चीज़ को अपने पे सेंटर रखा जाता है। मैं सेंटर पे हूँ और चीज़ें घूम रही हैं। जैसे गोला प्रकार नहीं होता तो गोला प्रकार सेंटर पे होता है, आप बनाते हैं, एंगल बनाते हैं। तो सेंटर पर जो चीज़ें हैं अगर वो हिलेंगी तो आप कोई एंगल नहीं बना सकते। अगर हर चीज़ हिल रही तो एंगल क्या बनाओगे? एक चीज़ें तो स्थिर रहनी पड़ेंगी ना, तभी तो एंगल बनेगा। तो इसीलिए स्पिरिचुअलिटी में स्पिरिट सेंटर है। स्पिरिट का मतलब सोल, आपकी कॉन्शियसनेस, आप सेंटर पर हैं और आपके इर्द गिर्द जो सेंसेस हैं आपकी, आपकी ज्ञान इंद्रियां और आपकी कर्म इंद्रियां, ये सब आपके इर्द गिर्द हैं। आप इन्हीं के थ्रू अपने को फील करते हो। तो चाहे दूसरे को फील करो, अपने बच्चों को, अपनी पत्नी को, अपने पेरेंट्स को फील करो टच करके, चाहे अपनी बॉडी को ही फील कर लो टच करके। ये मच बेटर फॉर्म है, क्योंकि वहाँ पे सुख दुख होगा, वहाँ पे डिपेंडेंसी है, पर आपकी बॉडी आपके साथ ऑल the time है, बाय बर्थ है, तो आपको वहाँ पर सुख दुख की फीलिंग नहीं आएगी, आपको वहाँ पे सेपरेशन सिखा देगी। वहाँ पे कोई गुण धर्म नहीं होता। अब जैसे खाना खा रहे हो तो वहाँ पे टेस्ट है, वो अच्छा और ख़राब हो सकता है, लेकिन अगर आप अपनी ही बॉडी की मसल्स को फील कर रहे हो तो इसमें अच्छा ख़राब क्या है? इसमें आपको केवल सेटिस्फेक्शन और संतुष्टि मिलेगी, नो थॉट जोन पे चले जाओगे।
वहाँ पे रिलैक्सेशन मिलेगी, लेकिन ये नहीं कह सकते कि ये अच्छा है ये ख़राब है, राइट। तो इसीलिए यम में हम ट्रेनिंग देते हैं अपनी सेंस को कि सेंस को इतनी ट्रेनिंग दे कि उसकी लिमिटेशन पता चल जाए, ताकि हम उसको लिमिटेशन में डाल करके उसको फील कर सकें। ये हो गया यम।